करके पच्चीस पच्चीस, दो अंक के बाद डेसिमल रख देंगे या पाँच दूना दस, ये आर का, यानी ये इतना परसेंट का दो साल में इंक्रीज होता है। डिप्रिसिएशन में क्या लगाना है? Discount का तरीका। नमस्कार दोस्तों, Magadh Gyan Kendra में आपका स्वागत है। तो Compound Interest का एक क्वेश्चन लेकर के आए हैं। जनरली Compound Interest में एक पॉपुलेशन का क्वेश्चन आता है कि किसी शहर की आबादी इतना था, दो साल बाद इतना हो गया या दो साल पहले कितना था, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है बढ़ने का दिया हुआ होता है। तो ये Compound Interest के ऊपर ही डील करते हैं। क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन पहले समझेंगे। कहता है the population of a town is एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ, it increases annually at the rate of five percent per annum. Five percent per annum जो है इंक्रीज, एनुअल इंक्रीज है। What will be its population after two years and what was it two years ago. कह रहा है किसी सिटी का पॉपुलेशन जो है, पॉपुलेशन एज ऑन डेट यानी प्रेजेंट में है दिया हुआ एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ, ये पॉपुलेशन दिया हुआ है। कहता है कि दो साल बाद क्या होगा और दो साल पहले क्या होगा। यदि इसका बढ़ने का जो इंक्रीज करने का जो है वो है फाइव परसेंट पर एनम इंक्रीज कर रहा है एनुअली। ऐसे प्रश्न में आप Compound Interest का ट्रिक लगाना है। अब ये पीछे कह दे आगे कह दे, आपको कुछ भी चिंता नहीं करना है। आपको हम बताए थे Compound Interest में कि दो साल के लिए जो Compound Interest होता है वो two R plus R square बटा हंड्रेड के बराबर होता है। यानी कि पाँच का स्क्वायर करके पच्चीस पच्चीस, दो अंक के बाद डेसिमल रख देंगे या पाँच दूना दस, ये आर का, यानी ये इतना परसेंट का दो साल में इंक्रीज होता है। अब आप कहिएगा कि पीछे कैसे ले जाएंगे, तो पीछे जब था दो साल पहले, आप सिंपल सा चीज समझना कि यदि प्रेजेंट में यदि सौ था तो इतना बढ़ करके दो साल बाद यानी After टू ईयर हो जाएगा एक सौ दस दशमलव दो पांच। क्लियर है यहां तक कि आज यदि सौ परसेंट है तो दस दशमलव दो पांच जो है पांच परसेंट के रेट से बढ़ करके हो जाएगा एक सौ दस दशमलव दो पांच। आप तुलना कर लेंगे दिए की तुलना दिए से, लेकिन यदि पीछे कहेगा टू इयर्स अगो इस केस में क्या होगा कि ये जनसंख्या पीछे नहीं आता है कभी भी, कभी भी जनसंख्या निगेटिव में नहीं जाता है, जनसंख्या हमेशा बढ़ते ही जाता है। तो इस केस में जब पीछे कहे तो क्या करेंगे कि यहाँ पर हम 100 ले लेंगे और यहाँ पर बढ़ करके आ गया होगा 110.25, क्योंकि ये 2 साल का अंतर है। अब सपोज कीजिए कि इस क्वेश्चन में कह रहा है कि पॉपुलेशन 2 साल बाद में क्या था, तो हम क्या करेंगे, सत्रह चौंसठ डबल जीरो का तुलना कर लेंगे 100 से, तो 2 साल बाद के लिए निकालेंगे एक सौ दस दशमलव दो पाँच। लेकिन ये निकल जाएगा क्या, After 2 इयर्स। और यदि कहेगा कि 2 साल पीछे, तो तुलना सिर्फ अलग कर लेंगे कि सत्रह चौंसठ डबल जीरो जो है ये आज है तो 2 साल पहले, पहले क्या रहा होगा, तो आज के डेट में इसको हम तुलना कर लेंगे एक सौ दस दशमलव दो पाँच और गुना ये 100, तो ये निकल जाएगा 2 इयर्स अगो। ये आपका आंसर आ जाएगा। इसको काट कूट करना है तो कर लीजिए, देख लेते हैं कि एक सौ सत्रह चौंसठ डबल जीरो एक सौ दस दशमलव दो पाँच और इंटू सौ इस तरह से है, तो ये डेसिमल हटा लेंगे, 2 जीरो और लगा देंगे। देखिए 25 से ये काट लीजिए, पच्चीस चौ सौ और पच्चीस चौ सौ चार सौ इकतालीस बार में 25 से कट जाएगा तो ये दो पच्चीस चौ सौ। अब ये देख लीजिए ये 4 बार में ये कट जाएगा, चार चौ सोलह, चार चौ सोलह चार, ये आपका आ जाएगा चार गुना चार, चार चौ सोलह, सोलह पे दो जीरो और ये दो जीरो। ये आपका जो निकला 2 साल पीछे निकला, 2 साल पीछे का निकला। और 2 साल आगे का यदि ये पूछेगा तो इस तरह से आपको गुना कर लेना, इसको भी काट कूट करना है कर लीजिए, सत्रह चौंसठ डबल जीरो। ये प्रैक्टिस आपको करते रहना होगा। तो डेसिमल हटाने के लिए हम नीचे हम 2 जीरो कर लें। अब 25 से उसी तरह से काट लीजिए आप, यहाँ पर क्या आ जाएगा 441 ऊपर आ जाएगा और ये 4 से ये हो जाएगा, यहाँ पे 2 जीरो से ये 2 जीरो काट लीजिए, 4 से इसको काट सकते हैं, चार चौ सोलह, चार चौ सोलह ये, यानी कि four forty one into four forty one ये आप कर लीजिए, ये आपका, अ, four four one into four four one आ जाएगा One nine double four eight one. एक आगे क्वेश्चन लेके आए हैं, यहाँ है डेप्रिसिएशन का। डेप्रिसिएशन क्या है कि मशीन का घिसाई होता है, मशीन यूज करते हैं वो घिसता है। पॉपुलेशन वाले केस में क्या था, बढ़ता है और मशीन जो है वो घिसता है। तो Compound Interest वाला फॉर्मूला यहाँ पर फेल हो जाएगा जो डायरेक्ट ट्रिक से बनाते थे। कारण कि सपोज कीजिए कि 10% के हिसाब से जब आप बढ़ने की बात करते हैं तो 33.1% ब्याज होता है, लेकिन यहाँ पर है कि घिसाई होकर के यानी कम होकर के आ रहा है। इसमें आप लगाइएगा Discount वाला तरीका। डेप्रिसिएशन में क्या लगाना है, Discount का तरीका, जो आप बेसिक से पढ़े होंगे सिंपल सा कि 10% Discount दे दिया तो कितने का रह गया, 90 का रह गया। 20% Discount दे दिया तो कितने का रह गया, 80 का रह गया। तो इसमें वही काम करना है कि 10% पर एनम घिसाई हो रहा है मशीन का, the value of a machine depreciates at the rate of 10% per annum if its present value इक्यासी हजार। कह रहा है कि इक्यासी हजार प्रेजेंट वैल्यू है और 10% के हिसाब से हर साल घिस रहा है, तो what will be its value after 3 years, यानी हर साल वो 10 घिस जाएगा तो 90 का रहेगा, हर साल 10 घिस जाएगा तो वो 90 का रहेगा। तो आप इस तरह से Discount वाला फॉर्मूला आप लगा सकते हैं। ये आपका कितना रहेगा ये आपका निकल जाएगा। अब ये कह रहा है क्या कि 2 साल पहले क्या था। अब ये देखिए घिसाई के लिए क्या है कि 2 साल पहले क्या था, तो आपको प्रेजेंट वैल्यू दिया हुआ है। प्रेजेंट वैल्यू वो क्या है जी, प्रेजेंट वैल्यू है इक्यासी हजार, और मान लिया जाए कि 2 साल पहले कितना था, वो एक्स था, तो 2 साल पहले एक्स था, ये घिस करके हो गया था नब्बे बटा सौ, फिर नब्बे बटा सौ, और ये आपका ये रह गया। तो जब दो तीन साल बाद पूछे ये 3 इयर्स After 3 years, तब तो ये वाला काम करेंगे। इसमें उल्टा हो जाएगा, x की वैल्यू ये हो जाएगा, 2 इयर्स अगो के लिए हम मान लिया कि x है और ये है क्या जी, प्रेजेंट वैल्यू है, तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी इक्यासी हजार सौ बटा नब्बे इंटू सौ बटा नब्बे। कारण कि 2 साल पहले मशीन की वैल्यू ज़्यादा होगा, 2 साल पहले मशीन की वैल्यू ज़्यादा होगा, वर्तमान में घिस करके कम हो गया होगा, तो ये आपका ज़्यादा के लिए ऊपर बड़ा नीचे छोटा, ये क्लियर हो गया। आप ये काट कूट करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे, ये आप देख लीजिए, ये जीरो से जीरो काट दीजिए, ये जीरो से जीरो कट गया, ये नौ नौ और नौ इक्यासी कट गया, आपका हो गया एक पे तीन जीरो चार जीरो एक पाँच जीरो, यानी एक पे हो गया पाँच जीरो, यानी इक्यासी हज़ार जो दो साल बाद यानी अभी हुआ है, दो साल पीछे जाएंगे तो वो एक लाख रहेगा। इस केस में आप काट कूट कर लीजिए, यह आपका दो जीरो दो चार और दो छः, यह आपका आ गया तीन चार पाँच छः, यह आपका नौ का हो जाएगा सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस क्यूब हो गया, और ये इंटू इक्यासी कर लीजिए तो ये हो गया नौ अठी बहत्तर, बाकी सात हो जाएगा आठ दूना सोलह और सात तेईस, बाकी दो, और सती अठी छप्पन और दो कितना हो जाएगा साठ, छप्पन और दो कितना हो जाएगा अंठावन, फिफ्टी एट। तो ये आपका हो गया नौ दो दो चार सात तीन दस शून्य, बाकी हाथ में एक आठ एक नौ फाइव नाइन जीरो, ये आपकी इसकी वैल्यू आ जाएगा फाइव नाइन जीरो फोर नाइन, और यहाँ पर आ गया ये। तो वर्तमान में यदि इक्यासी हज़ार है तो ये तीन साल बाद इतना हो जाएगा, और वर्तमान में यदि इक्यासी हज़ार है तो दो साल पीछे जो है वो एक लाख रहेगा। इसी को आप दूसरे हिसाब से भी बना सकते हैं, जो Discount में बताए थे। तो Discount में क्या बताए थे आपको, वो ध्यान दीजिए कि यदि 10% के हिसाब से Discount दे रहे हैं, दो क्रमिक बट्टा है, तो दो सक्सेसिव Discount के लिए क्या करते थे कि Discount दे दिए कितना जी 10%, फिर से 10% दो साल का दे दिए, माइनस माइनस प्लस, यहाँ पर 10 इंटू दस बटा सौ, ये हो जाएगा माइनस बीस और ये प्लस यहाँ पर एक रह जाएगा, यानी कि माइनस उन्नीस। तो ये तो दो साल का हुआ। तीसरे साल के लिए फिर से वही आ जाएंगे, माइनस उन्नीस माइनस दस माइनस माइनस प्लस उन्नीस इंटू दस बटा सौ, ये एक जीरो काट लीजिए, ये माइनस उनतीस हो जाएगा और यहाँ प्लस हो जाएगा वन पॉइंट नाइन। अब ये वन पॉइंट उनतीस में से वन पॉइंट नाइन को माइनस कर लीजिए, ये आपका आ गया ये सत्ताईस दशमलव इतना, यानी कि टोटल जो डेप्रिसिएट होगा तीन साल में वो इतना डेप्रिसिएट कर जाएगा, सत्ताईस पॉइंट वन डेप्रिसिएट कर जाएगा। तो बचेगा कितना, हमको वही पूछ रहा है ना कि बचेगा कितना। तो ये आपको 100 में माइनस कर लीजिए, 100 माइनस सत्ताईस दशमलव एक बराबर ये आपका हो गया अट्ठाईस और दो तीस, ये रह जाएगा बहत्तर पॉइंट नाइन जीरो, बहत्तर पॉइंट नाइन जीरो या बहत्तर पॉइंट जो भी रखना है, सेवन टू पॉइंट नाइन। अब इक्यासी हजार जो है, इक्यासी हजार का तुलना कर लेंगे हम 100 से, और कह रहा तीन साल बाद वो क्या रह गया था, तीन साल बाद रह गया था बहत्तर पॉइंट नाइन। अब इसको जब आप काट कूट करिएगा आपको आंसर आ जाएंगे। यदि करना है तो कर देते हैं आप। वही, वही तो आया था सात सौ उनतीस का इक्यासी, वो उसमें भी आया था आपको। तो ये गुना कर लीजिएगा, उनसठ जीरो उनसठ जीरो कितना है, उनसठ जीरो उनचास। आगे है दो साल पहले क्या होगा वैल्यू। तो देखिए चीज़ों को समझिए, इसमें दो साल के केस में क्या है कि दो साल जब डिप्रिसिएट होता है तो दो साल में कुल डिप्रिसिएशन कितना होता है, उन्नीस। दो साल में डिप्रिसिएशन होता है टोटल उन्नीस, यानी कि सौ का आइटम जो है उन्नीस डिप्रिसिएट होकर के कितना रह जाएगा, इक्यासी रह जाएगा। सौ का आइटम उन्नीस डिप्रिसिएट कर गया तो रह जाएगा इक्यासी। तो कह रहा है कि दो साल पहले, अब चीजों को समझना है, ये है प्रेजेंट वैल्यू, ये है आपका प्रेजेंट वैल्यू, यानी कि दो साल पहले वो सौ था और वर्तमान में आकर के हो गया था इक्यासी घिसाई होने के बाद, यानी ये इक्यासी हजार का तुलना इक्यासी से कर लेंगे और ये सौ निकालना है, यानी कि दो साल पहले टू ईयर अगो क्या होगा, ये हो जाएगा आपका एक लाख हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को बड़े आराम से बारीकी से देखिए।